सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली ओप्पो वालों ने अपने Oppo F19s के अंदर ColorOS 13 based on Android 13 का जून मंथ का new official version rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का फुल रिव्यू देने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स और फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर ऊपर के साइड में आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Oppo F19s का मॉडल नंबर C P H double two two three देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको एफ डॉट सेवेंटी का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है two eighty nine point six one M B का है और ये आपको ColorOS 13 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पेज की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 के अपडेट के साथ फिफ्थ जून 2023 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको ऑप्टिमाइज करके और भी बेटर इम्प्रूव किया है, जिससे कि जो stability, apps experience, speed, battery life वगैरह जो है काफी बेटर देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को कुछ कुछ सिचुएशन में लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। और इस अपडेट के बाद दोस्तों मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर, सिस्टम सिक्योरिटी में। इस अपडेट को करने के बाद आप गूगल प्ले सिस्टम को अपडेट करते हैं तो आपको यहाँ पर फर्स्ट मई 2023 का new Google Play system update देखने को मिल जाता है। पहले दोस्तों फर्स्ट अप्रैल 2023 का देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के बाद इसको अपडेट करते हैं तो आपको फर्स्ट मई 2023 का गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन और कम्युनिकेशन है उसको यहाँ पर और भी इम्प्रूव किया है। उसकी जो स्टेबिलिटी है उसको यहाँ पर इम्प्रूव करके स्टेबल कर दिया है, जिससे कि जो मोबाइल नेटवर्क अप डाउन हो रहा था वो यहाँ पर स्टेबल देखने को मिलता है। आपको इस अपडेट के बाद मोबाइल नेटवर्क का जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो वेदर ऐप्स है वो आपको वेदर का इंफॉर्मेशन प्रॉपरली शो नहीं करता था, कभी-कभी जो है अनअवेलेबल करके मैसेज शो कर देता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको वेदर का इंफॉर्मेशन प्रॉपरली देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर एडिशनल सेटिंग में एक्सेसिबिलिटी के अंदर टॉक बैक फीचर्स की। तो अगर दोस्तों आप टॉक बैक फीचर्स को ऑन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एडिशनल सेटिंग के अंदर एक्सेसिबिलिटी में आकर ऑन करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद टॉक बैक को ऑन करने के लिए आपका शॉर्टकट का ऑप्शन ऐड कर दिया है। अगर दोस्तों आप टॉक बैक फीचर्स को ऑन करना चाहते हैं तो वॉल्यूम अप और डाउन बटन को सेम टाइम में प्रेस करके होल्ड रखते हैं तो आपको यहाँ पर टॉक बैक फीचर्स को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन शो हो जाता है। आप वॉल्यूम अप डाउन बटन को एक साथ प्रेस करके थोड़ा होल्ड करेंगे तो आपको टॉक बैक फीचर्स देखने को मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों आप डिसेबल भी वॉल्यूम अप डाउन के बटन से ही टॉक बैक फीचर्स को डिसेबल कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ब्राइटनेस के अंदर। यहाँ पर दोस्तों अगर आप ब्राइटनेस को कम ज्यादा करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होता है, लेकिन दोस्तों अगर आप मैनुअली करना चाहते हैं तो वो कुछ कुछ सिचुएशन में प्रॉपरली एडजस्ट नहीं हो पाता था। ऑटोमेटिकली होता था लेकिन मैनुअली एडजस्ट नहीं हो पाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप ब्राइटनेस को एडजस्ट करते हैं मैनुअली हो या ऑटोमेटिकली तो आपको प्रॉपर वे में ब्राइटनेस जो है एडजस्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों रिंगटोन के अंदर। यहाँ पर दोस्तों अगर आप सेटिंग में जाकर साउंड एंड वाइब्रेशन में जाकर रिंगटोन सेट करते हैं तो आपको प्रॉपरली रिंगटोन सेट करने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप किसी स्पेसिफिक कॉन्टेक्ट में रिंगटोन सेट करना चाहते हैं, जैसे अलग-अलग कॉन्टेक्ट के लिए अलग-अलग रिंगटोन सेट करना चाहते थे तो वो प्रॉपरली सेट नहीं हो पाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप किसी भी स्पेसिफिक नंबर में रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो आप प्रॉपरली सेट कर सकते हैं। अलग-अलग कॉन्टेक्ट के लिए अलग-अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं।
बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर, बैटरी के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों जो बैटरी परफॉर्मेंस है आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है। पहले दोस्तों काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग और हीटिंग इशू का प्रॉब्लम देखने को मिलता था। जो थर्ड पार्टी एप्स वगैरह है वो यहाँ पर बैटरी ज्यादा कंज्यूम करता था, जिसकी वजह से बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम शो हो जाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery performance देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो चार्जिंग स्पीड है वो भी यहाँ पर सही देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों चार्जिंग करते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले दोस्तों गेम में लेगिंग इशू, जीटर इशू और कभी-कभी फ्रेम ड्रॉप इशू देखने को मिल जाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप गेम प्ले करते हैं, गेम खेलते हैं तो आपको काफी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपके फोन में ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।